Hello and welcome back to Goldie's Kitchen. Guys, आज मैं फिर से आप लोगों के साथ एक अलग से केक की डिज़ाइन लेकर के आई हूँ। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी rasmalai cake. लास्ट वाले वीडियो में आपने देखा था कि मैंने अंगूरी रसमलाई बनाई थी और जब भी मुझे कुछ इस तरीके से केक का ऑर्डर आता है तो मुझे मिला है rasmalai cake का ऑर्डर, वो भी डेढ़ किलो से ज़्यादा का था। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसका वीडियो शूट किया जाए अपने व्यूअर्स को दिखाने के लिए और उन्हें ये डिज़ाइन कैसा लगता है। तो लास्ट वाले वीडियो में मैंने आपको सिखाया था कि किस तरीके से आप रसमलाई बना सकते हैं। तो मैंने अंगूरी रसमलाई बनाई थी और आज मैं उसी से बनाने वाली हूँ बहुत ही अमेजिंग सा केक। तो यहाँ पर मैंने पहले से ही बोर्ड्स वगैरह रखा है और यहाँ पर जो स्पॉन्ज है ना, मैंने पहले से ही बना करके लगभग एक दिन पहले मैं स्पॉन्ज बना लेती हूँ। तो वनीला स्पॉन्ज मैंने बनाया था जिसमें रसमलाई का हल्का सा टेस्ट है और इसे मैंने लगभग चार पीसेस में कट किया है और ये स्पॉन्ज था लगभग सात सौ ग्राम का था। अब हम इसमें डालेंगे रसमलाई का ये जो रस है ना, इसे मैंने छान लिया है क्योंकि ड्राई फ्रूट्स भी था तो ड्राई फ्रूट्स को छान करके अलग कर लिया है। और चारों तरफ मैं क्या करूँगी, इस रस को लगा लूँगी। अच्छी तरीके से लगाना है ताकि जो साइड के एजिस है ना वो अच्छी तरीके से मॉइस्ट हो जाए और जब आप ये केक खाएँ तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लगे। तो इस तरीके से मैं चारों तरफ अच्छी तरीके से इसे लगा लूँगी। उसके बाद मैंने यहाँ पे व्हिपिंग क्रीम पहले से ही तैयार करके रखी थी। व्हिपिंग क्रीम बहुत लोगों ने मुझसे पूछा था कि मैम आप कैसे व्हिपिंग क्रीम बनाते हैं ताकि आपका जो व्हिपिंग क्रीम है वो बहुत सॉफ्ट, बहुत अच्छा बनता है, एकदम क्रीमी उसका टेक्सचर दिखता है, हमारा ऐसा नहीं बनता है। तो इसका वीडियो मैंने आपको दिया हुआ है या फिर और दूसरी रेसिपी देखनी है आपको तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख करके बताइए, मैं आप लोगों तक उसकी रेसिपी शेयर करूँगी। तो ये देखिए, व्हिपिंग क्रीम स्प्रेड करने के बाद मैंने इसके ऊपर एक और लेयर लगा दिया है। उसके ऊपर से मैंने फिर से थोड़ा सा जो रसमलाई का रस था वो अप्लाई कर दिया है और अब मैं चारों तरफ फिर से इसके लगा दूंगी यहाँ पर जो हमारा व्हिपिंग क्रीम। तो मैंने पहले डायरेक्टली डाला था, आप वैसे भी डाल सकते हैं। दूसरा तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, आप इस तरीके से आप पाइपिंग बैग का यूज़ करके भी आप क्रीम लगा सकते हैं, हल्का सा स्प्रेड करेंगे। और अब मैं इसके ऊपर डालने वाली हूँ थोड़ा सा रसमलाई जिसे मैंने कट करके पहले से ही रखा था। तो आप चाहें तो डालना है तो डालिए, अदरवाइज़ आप स्किप कर सकते हैं। तो थोड़ा सा कटा हुआ मैं इसमें रसमलाई डाल दूंगी ताकि इसका टेस्ट और फ्लेवर बहुत ज़्यादा अमेजिंग आए। ये बहुत अच्छा केक होता है और काफ़ी कॉस्टली होता है। तो अगर आप इसे घर पे भी बनाते हैं ना तो बहुत ही सस्ते में बहुत अच्छा बन जाता है। बट ये केक मुझे ऑर्डर के लिए मिला था तो मैंने कोशिश किया कि कोई भी चीज़ें हो वो मैं बाहर से बिल्कुल ना लेकर के आऊँ, घर पे ही बनाऊँ। तो थोड़ा सा आप देख सकते हैं ना स्पॉन्ज टूट गया था, ये ऊपर का बेस था तो इसे भी मैंने डाल दिया है क्योंकि चार लेयर का ये है और लगभग डेढ़ किलो के ऊपर का ये केक होना चाहिए, तो इस हिसाब से मैंने इसे किया। केक का तीसरा लेयर लगाने के बाद इसके ऊपर भी हमें रसमलाई का रस अप्लाई कर देना है ताकि ये भी बहुत ही अच्छे से मॉइस्ट हो जाए। वैसे जब भी आप केक बनाए ना, मैं आपको कुछ टिप्स देती हूँ कि जब भी आपका केक का ऑर्डर हो या आप घर के लिए केक बनाएं, एक दिन पहले स्पॉन्ज बना लीजिए और उसे अच्छी तरीके से रैप करके फ्रिज में रख दीजिए। उसके बाद आप इसे कट करिए, बहुत अच्छा उसका टेस्ट भी लगता है, मॉइस्ट भी होता है और सॉफ्ट भी रहता है। तो बहुत सारी चीज़ें होती है ना एक साथ मिल जाती है आपको, तो ऐसे भी बना सकते हैं। और जब भी आपका केक का ऑर्डर आता है इस तरीके से, तो आप भी कोशिश करिए कि rasmalai cake हो या कोई भी चीज़ें घर पे बनाइए, फ्रेश और अच्छा बनेगा ना तो आपके जो कस्टमर है उनको भी बहुत अच्छा लगेगा। एक्चुअली देखा जाए तो मेरे कस्टमर ने पहले मुझे बोल दिया था कि रसमलाई अगर आप केक मेरे लिए बनाते हैं तो आप रसमलाई भी खुद ही बनाना, क्योंकि ये केक का कॉस्टिंग थोड़ा बढ़ जाता है। तो मैं क्या करती हूँ, कॉस्टिंग मेरा भले बढ़ जाए बट मेरे टेस्ट मेरे व्यूवर्स को, कस्टमर को पसंद आना चाहिए, क्योंकि टेस्ट के लिए सब कुछ किया जा रहा है। अब हम यहाँ पर रखेंगे हमारा चौथा लेयर, जिसे हल्का हल्का साइड के एजेस को मैंने पहले से ही थोड़ा सा चारों तरफ इसके रस लगा दिया था, अब मैं फिर से लगा दूंगी। अगर आपके पास इस तरीके से जो रसमलाई का रस ना हो तो आप क्या कर सकते हैं, शुगर सिरप जो है वो बना करके भी लगा सकते हैं। अब क्या करेंगे, इसे हल्का हल्का व्हिपिंग क्रीम लगा करके कोट करेंगे। उसके बाद हमें इसे चारों तरफ अच्छे से फैलाने के बाद फ्रिज में रखना है ताकि अच्छी तरीके से थोड़ा और सेट हो जाए। उसके बाद हम इसकी पूरी आइसिंग करेंगे। अब ये पूरी आइसिंग नहीं हो रही है, अभी हल्की हल्की इसे अच्छी तरीके से सेट की जाएगी, उसके बाद करेंगे। तो गाइस अगर आप भी ना ऑनलाइन ऑफलाइन क्लासेस वगैरह लेना चाहते हैं, केक कैसे बनाना है, क्या-क्या टिप्स और ट्रिक्स हैं, तो बहुत ही जल्दी मैं एक ऑफलाइन और ऑनलाइन क्लासेस लेने वाली हूँ। ऑनलाइन क्लासेस अगर आप भी करना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम भी ज़रूर कर देना। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करेंगे ना तो मुझे पता चल जाएगा। सो यहाँ पर मैंने इस केक को लगभग पंद्रह मिनट के लिए फ्रिज में रखा था। उसके बाद अब इसकी फाइनल आइसिंग की जा रही है। तो व्हिपिंग क्रीम चारों तरफ अच्छी तरीके से लगा दूंगी मैं, और चारों तरफ क्रीम लगाने के बाद मुझे इसे अच्छी तरीके से स्प्रेड करना है। सो पैलेट नाइफ के थ्रू अच्छी तरीके से हम इसे स्प्रेड करेंगे और ऊपर से एकदम चिकना कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, कभी-कभार क्या होता है ना, बहुत सारे जो मेरे व्यूवर्स हैं केक को अच्छा फिनिश नहीं दे पाते हैं, तो उन, उसका भी मैं आपको एक बहुत ही बेस्ट सोल्यूशन बताती हूँ। अगर आपके केक को आप फिनिश नहीं दे पा रहे हैं तो आप किस तरीके से अपने केक को फिनिश दे सकते हैं। तो सबसे पहले आप केक को अच्छी तरीके से इस तरीके से व्हिपिंग क्रीम लगा लीजिए ताकि जो सारे साइड साइड के एजेस वगैरह सब फिल हो जाए। Then उसके बाद मैं आपको बताऊंगी इसे कैसे करना है। फिर आप क्या करिए, हल्का सा ना एक स्प्रे वाली जो बॉटल होती है उसमें थोड़ा सा पानी रख लीजिए, हल्का हल्का स्प्रे करिए, या फिर आप क्या कर सकते हैं, पैलेट नाइफ को हल्के गुनगुने पानी में डाल करके इसे अच्छी तरीके से चिकना कर लीजिए। केक को अगर आप साइड से फिनिश नहीं दे पा रहे हैं तो क्या करें, इस तरीके से एक सिलिकॉन का ब्रश लीजिए, पानी से उसे अच्छी तरीके से क्लीन करिए। पानी झटकने के बाद आप इस तरीके से उसे बहुत ही अच्छा, ये देखिए, आप डिज़ाइन दे सकते हैं। तो ये बहुत ही बेस्ट है। और जब भी आप इस पर डिज़ाइन दें या कोशिश करिए कि आप इसे अच्छी तरीके से वॉश करें, then clean करने के बाद ही आप डिज़ाइन दें। तो ये देखिए, इस तरीके से आप डिज़ाइन दे सकते हैं।
सो, अब मैं इस पर थोड़ा सा अलग क्रिएटिव करने वाली हूँ क्योंकि ये डिज़ाइन मैं फ़र्स्ट टाइम बना रही हूँ तो हमें छोटा छोटा रोज़ वाला फूल ही बनाना है। तो पहले अच्छी तरीके से माइंड में आपको सेट करना है कि आपको फ्लावर कहाँ से बनाना है। तो ये देखिए इस तरीके से आपको फूल बनाना है। तो देखिए मैं इस तरीके से छोटे छोटे इसमें फ्लावर बना रही हूँ एकदम परफेक्ट। इसी तरीके से बनाते हुए हमें पूरा नीचे तक लेके जाना है। यहाँ पर मैंने रसमलाई के जो छोटे छोटे पीसेस मैंने तैयार किए थे अंगूरी टाइप के, वो मैंने आधे आधे कट करके रखे हैं। I am so sorry guys, so मैंने फ्लावर्स तो बना दिए बट मैं कैमरा ऑन करना भूल गई थी जब मैं इस अंगूरी रसमलाई को इस फ्लावर के ऊपर रख रही थी। जब तीन छोटे छोटे ये फ्लावर्स बचे तो मुझे याद आया कि यार मैंने कैमरा तो ऑन करना भूल गई। I am so sorry guys, next time मैं पूरा ध्यान रखूँगी कि ये मुझसे गलती कभी ना हो। सो ये देखिए इस तरीके से मैं रसमलाई के पीसेस को डाल दूँगी। ये देखिए एकदम परफेक्ट इस तरीके से असेंबल करना है ताकि बिल्कुल भी गिरे नहीं और एकदम परफेक्टली ये असेंबल हो जाए। सो केक को फाइनल टच देने के लिए मैं पिस्ता से इस तरीके से इसे थोड़ा सा और गार्निश कर दूंगी। ये थोड़ी सी क्रिएटिविटी मेरी थी क्योंकि मैंने सोचा कि कुछ यूनिक ट्राई किया जाए, कुछ अलग तरीके से केक को डेकोरेट किया जाए। तो मुझे ऐसे समझ में आया तो मैंने कर दिया। तो पिस्ता को पतले पतले पीसेस में कट करके इस तरीके से मुझे चारों तरफ लगा देना है। और सिर्फ पिस्ता ही नहीं, पिस्ता के साथ साथ हम थोड़ा सा बादाम भी लगाएंगे। तो आलमंड को भी मैंने इसी तरीके छोटे छोटे पीसेस में कट करके लगाना है एकदम परफेक्टली। तो आलमंड को अच्छी तरीके से इस तरीके से मैं असेंबल करूंगी। आप चाहें तो थोड़ा सा केसर भी लगा सकते हैं और थोड़ा सा ना रोज़ पेटल्स भी लगा सकते हैं, बट मैं थोड़ा सा रोज़ पेटल्स भी लगाऊंगी इसमें। तो पहले मैं क्या करूंगी, सेंटर में इस तरीके से छोटे छोटे पीसेस में कटा हुआ हमारा ये जो रसमलाई का पीसेस है ना वो लगा देंगे। और इसकी चारों तरफ मैंने देखा और इसके चारों तरफ मैंने रोज़ पेटल्स भी लगा दिया एकदम परफेक्टली। अब साइड में मैं थोड़े से चॉप पिस्ता और थोड़ा से आलमंड्स है उन्हें कट करके लगा दूंगी। सो, हमें इसे चारों तरफ अच्छी तरीके से लगा देना है ताकि और ज़्यादा सुंदर लगे। गाइस अगर आपने भी rasmalai cake बनाई है तो उसकी पिक मुझे आप इंस्टाग्राम पे ज़रूर शेयर करना। मैं भी देखना चाहती हूँ कि मेरे व्यूअर्स ने इस केक को कैसे डेकोरेट किया है। सो फाइनली अब हम बर्थडे वाला यहाँ पे टॉपर लगा देंगे और ये लीजिए हमारा हैप्पी बर्थडे वाला ऑर्डर का केक रसमलाई वाला रेडी हो चुका है। सो गाइस कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और गाइस वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और अंगूरी रसमलाई की रेसिपी मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दी है तो वो भी आप देख सकते हैं। वीडियो के एंड में या डिस्क्रिप्शन को चेक कर लेना। सो गाइस इसी तरीके से और भी अमेजिंग से वीडियोस मैं लेकर के आती रहूँगी। तब तक के लिए guys till then take care, bye bye, thank you for watching Goldie's Kitchen.